Hello students, welcome back to PSC Pi Study Circle. My name is Tabassum और आज की वीडियो है मेरी NIOS के स्टूडेंट्स के लिए। बात करेंगे यहाँ अप्रैल 2022 वाले जो स्टूडेंट्स हैं NIOS Board के, उनके बारे में। गाइस, tma को लेकर के काफ़ी सारे, अ, डाउट्स मेरे पास अभी भी आ रहे हैं कमेंट सेक्शन में भी, इवन जो हमारी टीम है व्हाट्सएप पर रिप्लाई करती है उनके पास भी। तो tma को लेकर के भी बहुत सारे कंफ्यूजन हैं और डाउट्स हैं। कंफ्यूजन मेनली किस चीज़ को लेके हैं कि ऑनलाइन सबमिट करें या फिर ऑफलाइन सबमिट करें, और इसके अलावा कुछ बच्चे ऐसे भी हैं जिनके पास सोल्यूशन नहीं है, जिनको आंसर्स नहीं मिल पा रहे। तो यहाँ पर हम एक एक करके सारी चीज़ों को के बारे में बात करने वाले हैं। मेक श्योर अगर आप मेरे चैनल पर न्यू है, अभी तक सब-, सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आने वाले टाइम में आपके सा-, पास जो है सारी यूजफुल वीडियोस पहुंचती रहें और आप अपडेटेड भी रहें। साथ ही साथ यहाँ पर हम अप्रैल 2022 वाले बच्चों का सिलेबस भी कंप्लीट करा रहे हैं, सो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके रखना। कहीं कोई डाउट हो तो मुझे कॉमेंट करके भी बता देना। तो देखिए, tma online या फिर ऑफलाइन, विच इज़ बेस्ट, क्या हमारे लिए अच्छा है? जैसे कि आपको पता है कि NIOS Board ने ये जो हमारी फैसिलिटी है ऑनलाइन सबमिट करने की, वो अभी हाल फिलहाल में ही हमारे साथ हम हमारे को ये फैसिलिटी दी है, ठीक है। उससे पहले खाली ऑफलाइन हमारे tma सबमिट होते थे। अभी क्या हो रहा है गाइस, ऑनलाइन जो बच्चे tma सबमिट कर रहे हैं उनको काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ रही है, ठीक है। वेबसाइट पर बच्चों के tma अपलोड नहीं हो पा रहे हैं। इवन जो हमारे स्टूडेंट्स हैं जिनके हम भी tma अपलोड करने की कोशिश कर रहे हैं तो वो भी नहीं हो पा रहे हैं क्योंकि शायद कुछ टेक्निकल इशूज़ हैं। सो, इस सिचुएशन में जब ऑनलाइन, हालांकि हमें फैसिलिटी प्रोवाइड कर दी गई है, लेकिन बावजूद इसके ऑनलाइन सबमिशन में काफ़ी प्रॉब्लम्स आ रही हैं। बावजूद इसके काफ़ी सारे ऐसे बच्चे हैं जो रेगुलर बेसिस पर ऑनलाइन सबमिट करने की ही कोशिश कर रहे हैं। सो गाइज, यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि अगर किसी बच्चे के ऑनलाइन tma सबमिट हो पा रहे हैं तो अच्छी बात है, आप ऑनलाइन सबमिट कर दीजिए। लेकिन अगर आपको ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है, आप नहीं सबमिट कर पा रहे हैं, तो उस सिचुएशन में आप बिल्कुल अपना टाइम वेस्ट मत करिए, आप अपने tma ऑफलाइन मोड पर ही सबमिट कर दीजिए। अपने tma आपको कहाँ पर सबमिट करने हैं, अपने स्टडी सेंटर पर, या फिर अगर किसी बच्चे का स्टडी सेंटर घर से बहुत ज़्यादा दूर है तो वो जो है अपने रीजनल सेंटर पर भी उनको स्पीड पोस्ट कर सकता है, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, आप ऑनलाइन के चक्कर में अपना टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, बिकॉज आपको पता है कि थर्टी फर्स्ट जनवरी जो है वो हमारी लास्ट डेट है tma सबमिट करने की। तो उससे पहले पहले आप सभी अपने tma सबमिट कर दीजिए। अगर ऑनलाइन हो रहे हैं तो अच्छी बात है, नहीं तो आप ऑफलाइन मोड पर ही उनको सबमिट कर दीजिए। चलिए अब बात कर लेते हैं गाइस के काफ़ी सारे बच्चों के भी डाउट्स हैं कि मैम आंसर्स कहाँ से लिखें और क्या हमें अच्छे नंबर मिलेंगे या नहीं मिलेंगे। तो देखिए, आपको tma में फुल मार्क्स कैसे मिलेंगे वो वीडियो मैं पहले ही अपलोड कर चुकी हूँ, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको दे दूंगी। बहुत यूजफुल वीडियो है, अगर tma सबमिट नहीं किए हैं तो एक बार उसको आप ज़रूर देखना, ठीक है। अब बात कर लेते हैं tma के आंसर्स की। आपके पास चाहे पाँच, छः या सात कितने भी सब्जेक्ट हों और आपको उनके, आपको पता है सभी सब्जेक्ट से बनाने होते हैं असाइनमेंट tma, और आंसर्स आपको नहीं मिल रहे हैं, तो उनके लिए आप हमारे ऐप को विजिट कर सकते हैं आंसर्स के लिए।
ऐप का नाम है PSC pi study circle, जो कि स्पेशली NIOS Board के बच्चों की प्रॉब्लम्स को ध्यान में रखकर ही हमने लॉन्च किया है। तो ऐप पर आपको सारे के सारे tma PDF फॉर्म में मिल जाएंगे, बहुत ही नॉमिनल चार्ज में। तो ऐप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और वहाँ पर बहुत सारे कोर्सेज भी हमने आप लोगों के लिए लॉन्च किए हैं बहुत ही कम फीस में। डेमो वीडियोज़ अवेलेबल हैं, तो आप किसी भी कोर्स में भी एनरोल कर सकते हैं। इवन आपके लिए काफ़ी सारा Study Material भी वहाँ पर है, तो आप देख सकते हैं। ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। और अगर आपको वीडियोज़ के थ्रू, ठीक है, ऐप पर आपको मिल जाएंगी पीडीएफ। अगर आपको वीडियोस के थ्रू अपने असाइनमेंट तैयार करने हैं तो 10th और 12th के ऑल Subjects के tma के सोल्यूशन के लिंक सारी वीडियोस के मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। एंड बेस्ट से बेस्ट मार्क्स आने की गारंटी मेरी है, आपको वहाँ से अच्छे से अच्छे ही मार्क्स मिलेंगे। तो चलिए, आई होप ये सारे के सारे डाउट आपके क्लियर हो गए होंगे। अभी भी कोई डाउट है so do comment in the comment section, and if you like this video so make sure, uh, like कर देना, चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, कहीं कोई डाउट है तो कमेंट करके बता देना। चलेगा, see you in the next video, till then keep studying in Pi Study. Thank you so much and goodbye.